हाय व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? व्यूवर्स, मुझे दो तीन लोगों के कमेंट आ रखे हैं जिन लोगों को ये डाउट है कि डाउट ऑफ benefits के आधार पर बरी होने पर क्या government service में जा सकते हैं। एक और कमेंट मुझे आया था कि डाउट ऑफ benefits के आधार पर बरी हो गए हैं, पुलिस में जॉब नहीं मिली, क्या पटवारी में जॉब मिल जाएगी? तब मैं उन लोगों के रिप्लाई नहीं कर पाई। हम इस वीडियो में दिल्ली high court का judgement जो 10 फरवरी 2022 को आया है को डिस्कस करेंगे, जो इसी आधार पर है। इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे कि क्या डाउट ऑफ benefits के आधार पर बरी हुआ व्यक्ति service में जा सकता है, या फिर अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने आपको कन्विक्ट कर दिया है और इस आधार पर आपके डिपार्टमेंट ने आपको जॉब से डिसमिस कर दिया है, बाद में आप अपील में high court जाते हैं और high court से आप डाउट ऑफ benefits के आधार पर एक्विट हो जाते हैं, तब क्या आपको रीइंस्टेटमेंट का अधिकार है? क्या आप as a matter of right reinstation का क्लेम कर सकते हैं? आपके ये सभी डाउट्स आज इस judgement से क्लियर हो जाएँगे। यह केस है Jahan Singh versus Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited. Tenth February 2022 को दिल्ली high court का ये judgement आया है। इस केस में पिटिशनर, जो कि अकाउंटेंट ग्रेड फर्स्ट की पोस्ट पर कार्यरत थे, उनको दिल्ली की एक स्पेशल कोर्ट द्वारा section 7 and 15 of Prevention of Corruption Act 1988 के आधार पर कॉन्विक्ट किया गया था। इस कॉन्विक्शन के आधार पर इनके डिपार्टमेंट ने इनको service under rule 19 first of the C C S C C A rules 1965 के तहत जॉब से डिसमिस कर दिया। इस कॉन्विक्शन के खिलाफ अपील में पिटिशनर दिल्ली high court पहुँचे और दिल्ली high court ने इन्हें डाउट ऑफ benefits के आधार पर बरी कर दिया, एक्विट कर दिया। इसके बाद ये डिपार्टमेंट से रीइंस्टेशन की मांग करने लगी और डिपार्टमेंट ने जब रीइंस्टेशन के लिए डिनाई किया तो ये इसके खिलाफ दिल्ली high court पहुँचे और दिल्ली high court ने क्लियर कर दिया कि reinstatement in service can not flow as a matter of right when acquittal is not an honourable acquittal. और high court ने पिटिशनर की पिटीशन को डिसमिस कर दिया और high court ने इस केस में क्लियर कर दिया कि अगर डाउट ऑफ benefits के आधार पर आप बरी हुए हैं, एक्विट हुए हैं, तो आप रीइंस्टेटमेंट की मांग as a matter of right नहीं कर सकते हैं। इस judgement की कॉपी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, आप वहां जाके डीपली इस judgement को पढ़ सकते हैं कि इस judgement के फैक्ट्स क्या थे, लोअर कोर्ट ने क्या कहा, high court को क्या डिसीजन आया, ये सब फैक्ट्स आप चेक कर सकते हैं कि आपके फैक्ट्स से मैच करते हैं या नहीं करते हैं। व्यूवर्स, I hope अब आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि डाउट ऑफ benefits के आधार पर बरी होने पर क्या आप government service में जा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई कानून की जानकारी के साथ।